स्टूडन्ट और टीचर का अफेर है यह दोनों विकेंड पर ज़रा बाहर जाते हैं पर वहाँ उन्हें कोई ब्लैक्मेल कर रहा है इनका विकेंड एक सर्वाइवल का गेम बन जाता है इसी इंटरस्टिंग स्टोरी के साथ हमारी आज की मूवी आती है हेलो फ्रेंड्स आज मैं आपको एन अफेर टो डाय फॉर यह 2019 की थ्रीलर मिस्ट्री मूवी एक्स्लिबेन करने वाला हूँ इसके लास में जो ट्विस्ट आता है यह बहुत ही अनेक्स्पेक्टेड है यह पूरी मूवी ट्विस्ट एंड टर्न से भरी हुई है आज की वीडियो में हम एक गीववे करने वाले हैं जो स्पॉनसर किया है कैश करो एप ने अर जगा सेल चल रहा है Amazon की Great Indian Festival, Rivkaard का Bill Billion Days, मिंत्रा एजो की सेल पर कैश करो की ओरेंज बटन से आप इन सेल्स की डिसकाउंट पर कमा सकते हो और भी एक्स्ट्रा कैश पैक अगर आप भी डारेक्ली वेबसेट पर जाकर शॉपिंग करते हैं तो कैश करो की अड़र डाल लो इसी वीडियो में गीववे की भी डिटेल्स में देने वाला हो तो ध्यान से देखिएगा बीना किसी देरी के इसे एक्स्प्रेंट करना स्टार्ट करते हैं मुवी स्टार्ट होती है और हमारी मेन क्यारेक्टर जिसका नाम हॉली एक कार में एक विकेंड के लिए एक होटेल तक जा रही होती है। नाम रसल है, इन दोनों को एक बेटी भी है, जो आप कॉलेज में बढ़ती है, ये सब इन्फोर्मेशन जब हॉली को उसके हस्बंड का, यानि कि रसल का कॉल आया था, तभी हमें मिल जाती है, इसके बाद हॉली होटेल तक पहुचती है, होटेल का वेटर जिसका नाम है डेव हॉली से बात करने लगता है, और कहता है कि मेरी भी शादी को आप दो साल हो चुके है, हॉली उसे कॉंगरेचुलेशन करती है, डेव हॉली कहती है कि आपके शादी को कितने साल हुए है, हॉली कहती है कि आप 21 एस हो चुके है, डेव ये सुनकर इंप्रेस्ट होता है वो Holly से अपनी wife को खुश रखने के लिए एक advice मांगता है Holly कहती है कि अपनी wife को जरा space देना तुम अगर एक दू दिनों के लिए कही बाहर जाते हो तो इससे बहर बढ़ जाता है कभी भी wife को अपने आप से कोई अलग मत समझना और हमेशा कोई जगड़ा वगड़ा हुआ तो उसे फूल लेकर जाना डेव को ये advice बहुत अच्छी लगती है डेव Holly को उसका room वगड़ा दिखाता है और इसके बाद वहाँ से चला जाता है Holly देखती है कि डेवल वार wine पड़ी हुई है उसके बाद से लेटर पड़ा है इस लेटर में एवरेट ने Holly के लिए message छोड़ा है इसमें लिखा है कि बात लो अपने eyes close करो और उसके बाद सींग के पास जो envelope है इसे open करना मैं जल्दी तुम्हारे पास आ जाऊंगा Holly फिर ऐसा ही करती है उसका बात enjoy करती है इसके बाद वो एवरेट का वेट कर रही है थोड़ी दिर में डोर पर तीन नौक्स आते है कोई अंदर आता है पर Holly अभी भी उसे देखनी पा रही Holly बोलती है क्या तुम एवरेट हो जो कोई भी आया है वो कुछ भी बोलता नहीं डारेगली Holly के पास आकर उसके साथ इंटिमेट हो जाता है वोड़ा टाइम गुजर जाने के बाद Holly को लगता है कि आदमी उसे जबरदस्ति कर रहा है वो हर्ट हो रही होती है Holly उसे रुकने के लिए गहती है पर वो रुकता नहीं वहाँ से फिर वो आदमी चला जाता है और लिविंग रूम में आता है लिविंग रूम में हम देख सकते हैं कि एवरेट के मुप पर पट्टी है उसके हाथ भी बंदे हुए है जो आदमी Holly के साथ फोसपुली इंटिमेट हो रहा था या Holly का हस्बनी था जिसका नाम है रसल रसल फिर एवरेट के पास आता है उसे कहता है कि अब तुम्हें जूट बोलना है कुछ भी हो जाए Holly इस रूम से बाहर नहीं निकलनी चाहिए वरना बहुत बुरा होगा तुम्हारे वाइफ और तुम्हारे डॉटरस इन सब को मैंने किड्नैप कर लिया है अगर Holly ने कुछ भी मिस्टेक की तो मैं उन्हें मार दूँगा रसल एवरेट को एक फोन देखर जाता है अगली इंस्ट्रक्शन्स वो फोन पर ही देने वाला है एवरेट को फ्री करकर रसल वहाँ से चला जाता है एवरेट फिर हॉली के पास आता है उसका ब्लाइंड फॉल वेगरा निकालता है तो हॉली उस पर बहुत ही चेड़ी हुई है हॉली के थी कि मेरे साथ तुम ऐसा कैसे कर सकते हो यह जो तुमने आज किया है यह बहुत ही गलत किया है अब तुरंद हॉली यहाँ से चली जाना चाती है पर एवरेट उसे रोक लेता है एवरेट उसे बोलता है कि प्लेज ऐसे मच जाओ मुझे पता नहीं था कि मैं क्या कर रहा था उसे गिड़ गिड़ा कर रोकने के लिए मना लेता है वाली ज़रा शान दोती है और उसके बाद एवरेट को रसल का कॉल आता है एवरेट रसल से कहता है कि आप मेरे साथ इसा क्यों कर रहे हो आप हमें इसे रोक कर नहीं रख सकते है रसल कहता है कि तुमने मेरी family को hurt कर दिया है मैं तुमें जैसे बोल रहा हूँ वैसे तुमें सब कुछ करना है वरना तुम्हारी family को एक-एक करकर में मार डालूंगा रसल फिर Everett को उसकी wife की भी चीक सुनाता है उसकी wife help के लिए गिडगिड़ा रही है एवरेट बहुत ही डर जाता है रसल एवरेट को कहता है कि तुम्हें जो करना है वो तुम कर सकते हो सिर्फ तुम्हें इस रूम से बाहर नहीं जाना है अगर तुमने पुलिस को कॉल करनी कोशिश की तो तुम्हें पता है कि क्या होगा इस call से हमें ये भी पता चलता है कि Russell को Holly और Everett के बारे में उनके bank account statement से पता चला था ये long weekends पर जाते हैं तो ये बहुत ही expensive है Holly living room में है और थोड़ी अफशान्त हो चुकी है Everett उसके पास जाता है Holly उसे भुछती है कि ऐसा तुमने आज क्यों किया Everett कहता है कि मुझे लगा कि वो तुम्हें पसंद आएका तुमने last weekend पर कहा था कि हमें कुछ new try करना चाहिए Holly कहती है कि ऐसा मुझे कुछ भी नहीं चाहिए था Everett उसे फिर से sorry कहता है अब फिर से ऐसा हो नहीं करने वाला ये दोनों बात कर रहे थे तभी होटेल का स्टाप उनके डोर पर नौक करता है Everett जब देखने के लिए जाता है तो स्टाप उसे कंप्लेंट करता है तो कहता है कि तुम्हारे neighbors के बहुत सारी कंप्लेंट्स आ रहे थे Everett और Hawley ये दोनों बहुत ही आवाज कर रहे थे Everett उन्हें sorry कहे कर ये फिर से नहीं होगा ये उन्हें अशूर करता है जब Everett होटेल के स्टाप से बात कर रहा था तभी Hawley को एक कॉल आया ये कॉल रसल का था रसल ने उसे पूछा कि तुम कहा हो Hawley ने फिर से उसे जूट कहा रसल ने अब Hawley का जूट पकड़ लिया उसने कहा कि मुझे पता है Everett के बारे में Hawley ने deny करने की कोशिश की पर वो कर नहीं पाई रसल बोला कि तुम बहुती stupid हो तुम्हें क्या लगता है कि तुम्हारे साथ Everett का ये first affair था Everett ने बहुत सारी लड़कियों के साथ देखिया है उसके बाद वो लड़किया भी गायब हुई थी रसल हॉली को इंस्ट्रक्शन देता है कि आप तुम इस होटेल से बहार निकलने की ट्राय करो ये आम देख सकते हैं कि रसल एवरेट और हॉली को दोनों को हॉली फोन देने के लिए मना करती है पर एवरेट कहता है कि मसाज का अगर तुमें फूल एक्सप्रियेंस चाहिए होगा तो तुम फोन में एंगेज नहीं रह सकती है हॉली फिर मसाज टेबल पर जड़ा रिलाक्स होती है इस विकेंड के लिए जिस होटेल में आया है यह होटेल एवरेट में बुक किया था हॉली को क्वेशन आता है और वो एवरेट से पुछती है कि तुमने इस होटेल को अफोर्ट कैसे किया अगर आपको इस तरह की अच्छी लाफस्टेल जिनी है तो आपको सेविंग करनी पड़ती है सेविंग का एक अच्छा तरीका और हमारे गिववे इसके बारे में मैं आपको आप इन्फोर्मेशन बताता हूँ डिस्क्रिप्शन बॉक्स में कैश करो एप का लिंक दिया हुआ है अभी जाकर उस लिंक पर क्लिक करो और सिंप्ली एप डाउनलोड करो मेरी दियुही लिंक से आपको 25 रूपीज कैश बैक मिलेगा इस 25 रूपीज के अलावा हम 5 विनर चुनेंगे इस 5 विनर इसको Amazon का गिफ्ट रोचर मिलेगा जिसकी वर्थ होगी 200 रूपीज इच यह कैसे करना है यह मैं आपको बताता हूँ अकाउंट ओपन करकर को भी वेबसाइट सिलेक करो जैसे अब मैं Amazon सिलेक कर रहा हूँ फिर औरेंज बटर पर टैप करो इससे आप सीधा वेबसाइट पर पहुच आएंगे जैसे आप यूजूली शॉपिंग करते हो वैसे आपको करनी है पेमेंट करने के बाद कैश करो एप में माई अर्निंग सेक्शन में आप अपना कैश बैक चेक कर सकते हो जब आपका कैश बैक कनफर्म हो जाएगा तो डारेकली बैंक में भी ट्रांसपर कर सकते हो या अमेज़न गीफ वाचेर में कनवर्ट कर सकते हो कैश करो एप से अमेज़न जैसे 1500 प्लस वेबसाइट से आप शॉपिंग कर सकते हो अभी सेल के टाइम पर अगर आप कैश करो एप से शॉपिंग करते हो तो एक्स्ट्रा कैश बैक मिलेगा ही और इसके साथ आप जी सकते हैं 3 लाग तक बंपर प्राइस अभी डिस्क्रिप्शन की लिंक से कैश करो एप अप अपना अकाउंट बना और कोई भी पर्चेस करो हमारे पाच विनर्स को अमेजोन का गिफ्ट वोचर मिलेगा जिसकी वर्थ 200 रुपीज इच होगी तो डाउनलोड कैश करो फ्रम डिस्क्रिप्शन नाओ फिर से हमारे वीडियो की तरफ हम मुटते हैं एवरेट कहता है केरफुल रहे कर मैंने सब रांजाक्शन नेगरा की है तो मैं वरी करने कि कोई भी जरूरत नहीं है किसी को भी हमारे बारे में नहीं पता चलेगा मसाच करते में एवरेट हॉली से पूछता है तुम्हारा हस्बर्ण क्या करता है एवरेट और हॉली के कुछ रूस थे अपने हस्बर और वाइफ के बारे में कोई भी पूछने नहीं वाला अब ए रूल वो ब्रेक कर रहे है हॉली एवरेट को कुछ भी नहीं बताती है एवरेट पूछता है कि उसने तुम्हें कॉल क्यों किया था हॉली कहती है कि मैं कैसे हूँ यह सिर्व वो चेक कर रहा था मसाच हो जाने के बाद हॉली शावर लेना चाहती है उसे अभी भी मालूम पढ़ा है यह वरेट डेंजरेस है तो चालागी से अपना फोन उठाना जाती है पर एवरेट उसे रोक लेता है उसे कहता है कि तुम आराम से शावर लो उसके बार में तुम्हें तुम्हारा फोन दूँगा हॉली शावर में जाने का बहाना करकर अपनी बेडरूम की खिड़के से बाहर आवाज लगा दिया उसे कोई हेल्प कर सके इसके लिए उस चिलाने लगती है एवरेट उसे सुनने पाता पर एवरेट को रसल का मैसेज आता है वो कहता है कि हॉली कुछ अजीब कर रही है अगर फिर से हॉली ने कुछ मिस्टेक की तो उसकी वाइफ को मार डालेगा एवरेट डर जाता है और हॉली के बेडरूम तकाता है हॉली ने बेडरूम को बन कर दिया है एवरेट दर्वाजे को तोड़ता है पर हॉली चाला की से फिर से शावर में आ चुकी है वो अब हॉली पर विलिव नहीं कर सकता वो हॉली से कहता है कि मैं भी तुमारे साथ शावर करूँगा फिर से वो Holly से बुछता है कि तुम्हारा husband करता क्या है वो gases लेने लग जाता है वो पहले कहता है कि तुम्हारा husband cop होगा security में होगा पर उसके बाद Holly से कहती है कि उसका husband surveillance में है बुलिस के लिए वो surveillance करता है Everett को इस वर बहुत ही गुस्सा आता है वो कहता है कि इतने दिनों से हमारा affair है और तुमने मुझे कुछ भी बताया नहीं तुम्हारा husband हमारे लिए बहुत ही dangerous हो सकता है Holly कहती है कि उसका days job है वो कुछ भी नहीं कर सकता Everett कहता है कि तुम्हें कुछ भी आइड़ा नहीं है गुस्से में शावर से बहार निकलता है लिंग रूम में आकर क्या कही microphone या cameras hide क्यों है या search हो करता है उसे पता है कि रसल उसे देख सकता है पर उसे कुछ भी नहीं मिलता इसके बात Everett को phone पर instruction मिलती है कि गोली लो और Holly के drink में मिला दो इस drink की वज़े से Holly को नीन आ जाएगी Holly फिर अपने कपड़े में गरा चेंज करती है तो उसके बैग में sleeping pills है Holly को sleeping का problem था इसे वज़े से उसके बास यह है उसे भी idea आता है कि Everett के dream में यो गोलिया मिला सकती है Holly बाहर आने के बाद Everett उसे wine के लिए पुछता है यह दोनों बैलकनी में आते है Holly Everett के सामने उसके drink में कुछ भी नहीं मिला सकती तो गहती है कि मुझे red wine नहीं चाहिए फ्रीज में white wine की bottle है क्या तुम वो ला सकते हो Everett जब यह लाने के लिए जाता है कि उनके marriage को 21 years हो चुके है Everett के age बहुत ही काम है तो waiter को यह जब लगता है जब waiter वहाँ से जा रहा होता है तो Holly खुद उसे tip देती है tip की note पर लिखा हो आता कि उसे help चाहिए Everett बहुत ही dangerous है इसके बाद बीना wine पिये Holly और Everett डिनर के लिए पेटते है इस डिनर के लिए steak है और यह डिनर भी Russell नहीं भीज़वाया था Holly को लगता है कि Everett ने order किया है और पुछती कि तुमने ये क्या मंगवाया Everett कहता है कि मैंने chef special मंगवाया था तुमें तो new cheese experiment करना अच्छा लगता है तुम तो इससे try करी सकती हो Everett Holly और उसके relation के बारे में बोल रहा था इन दोनों में affair हुआ तो Everett Holly को ही blame करता है Holly कहती है कि start तो तुमने ही किया था तुम fail हो रहे थे तो extra credit के लिए तुम कुछ भी करने के लिए ready थे first move तो तुम नहीं की थी इन दोनों को बता है कि इनकी relationship अब जादा नहीं चलने वाली Holly कहती है कि जो भी था हम दोनों ने मज़ी किये है हम दोनों में कुछ unexpected moment है हमें बता था कि ये गलत है पर इसी वज़े से हमें मज़ा आ रहा था ये डिनर खतब होता है तो Everett की mobile और message आता है इस message में Holly ने जो waiter को note दी थी यही note है इसमें लिखा हुआ है कि तुम careful नहीं थे अब तुमारी wife को भुगतना पड़ेगा डॉर पर नौक आती है Everett की wife का ring finger cut करकर वहार रखा हुआ है Everett ये देखकर बहुत disturb हो जाता है वो सुन होकर एक जगा पर बैठता है Holly ये देखकर उसके पास जाती है और उसे wine पिलाती है उसकी hair bin एक sharp object की तरह है ये pin लेकर वो Everett की गले पर लगाती है गयती है कि मुझे अब सच सच बता कि चल कह रहा है मुझे सब कुछ बता और मैं यहाँ से चली जाओंगी और तुम मुझे कुछ भी नहीं करोगे क्योंकि तुमने मुझे assault किया है मैं अगर पुलिस की पास जाओंगी तुम बढ़े double में आ सकते हो एवरेट हॉली को कुछन के पास जुकने के लिए कहता है वो कहता है तुमारा हस्बन यह सब कर रहा है उसने सब जगा कैमेरे लगाए हुए है हमें वो यहाँ देख नहीं सकता उसकी वज़े से मेरी फैमिली भी डेंजर में है सब कुछ वो उसे बता ही रहा था पर अब वाइन का नशा उसे आता है वो बेहोश होकर गिर जाता है थोड़ी दिर में हॉली भी बेहोश होती है क्योंकि उसने भी वाइन पी थी है जब एवरेट उटता है तब उसके हाथ में एक सिरींच है उसे के रूम में रसल एक चेर में हर्ट होकर पड़ा हुआ है जब वो लिविंग रूम में आता है तब हॉली भी बंदी हुई है रसल को हॉली के कफस की चावे मिलती है और उसे वो खोल देता है हॉली कहती है कि तुम इससे बच नहीं सकते दूसरी लड़कियों के साथ तुमने जो किया है वो मेरे साथ नहीं कर सकते मेरे हजबन को सब कुछ पता है और वो जल दिया जाएगा एवरेट हॉली को हैंकप से चुड़वा कर बेडरू में लेकर आता है हॉली रसल को देख कर रोने लग जाती है रसल के हाथ में एक नोट है जो हली देख लेती है ये नोट हो छुपके सरक लेती है रसल की टंग ही काट ली गई है तो कुछ भी बात नहीं कर सकता रसल बहुत ही हर्ट है तो थोड़ी देर में उसकी डेथ हो जाती है इसके बाद Everett के mobile पर call आता है Everett speaker पर call लगाता है इस call में आदमें कहता है कि ये message तुम दोनों के लिए है तुमने affair करकर दो families को hurt किया है अब इनको choice देता है वो गयता है कि कल सुभा तुमारे room से सिर्फ एक आदमे बाहर निकलेगा अब तुम दोनों को decide करना है कि ये कौन होगा यानि कि इन दोनों को कह रहा है कि एक दूसरे को मार डाले अगर इन दोनों ने ऐसा नहीं किया तो Holly की daughter को और Everett की family को मार डालेगा ये उन्हें वो धिमकी देता है इन दोनों को समझ में नहीं आता कि उन्हें क्या करना चाहिए Everett living room में आकर एक knife निकालता है रसल के हाद में जो note थी जब वो Holly पढ़ थी है तब उसमें safe लिका हुआ है यानि कि इस room में जो safe है यो Holly को देखनी है Holly को room के safe में एक memory card मिलता है Everett Holly को जाकर मारने ही वाला था तब ही hotel का staff दोर पर knock करता है वहता है कि बहुत सारी noise complaint आ रही थी hotel की staff कहते है कि जो waiter आपके पास आया था वो missing है हम सब जगा inquiry कर रहे हैं पर last time आपके room तक वो आया हुआ था इसी room से उन्हें बहुत सारी noise complaint भी आई हुई है Everett हुने कहता है कि हमें dinner serve करकर वो waiter चला गया उन्हें अशुर करता है कि noise हम कम रखेंगे hotel staff कहते है कि आपकी wife से भी हमें बात करनी है जैसा Everett ने कहा था वो ही सब कह देती है इसके बाद Holly चाकोटा लेती है Everett उसे कहता है यह जो सब हो रहा है यह perfectly planned है तुमारा husband और कोई उसके साथ मिलकर हमारे साथ यह कर रहा है हम दोनों के family danger में है तो हमें मिलकर काम करना चाहिए Holly इस पर believe नहीं करती तो Everett कहता है मेरी wife का finger निकाल कर उन्होंने मुझे send किया था यह finger Holly देखती है Holly अभी भी कहती है यह तुम थोड़ी देर पहले मुझे मारने वाले थे मैं तुम बर believe नहीं कर सकती Everett उसे मनाने के नहीं उसके पास जाता है वहता है यह मेरी wife है मेरे daughter है मेरे एक अच्छा future है Holly उसे दूर रहने के लिए थे पर Everett रूक नहीं रहा उसके ज़्यादा ही पास आजाता है तो Holly चाकू चला देती है मरते मरते Everett कहता है कि हम दोनों कभी भी एक कपल नहीं बन सकते थे क्या तुम मेरा हाथ पकड़ोगी Holly भी उसे सहारा देती है Everett को पस्ता आता है गहता है क्या तुमें लगता है कभी भी मेरी family मुझे माफ करेगी Holly इसका अंजर उसे नहीं दे पाती है थोड़ी दिर में Everett की भी डेथ होती है Everett के mobile पर Holly को एक call आता है Holly को इस call पर कहा जाता है कि अब तुम freedom के लिए एकी step दूर हो तुमारे पास जो भी सब phone से microwave में डाल कर उन्हें जला दो इसके बाद मुझे मिलने के लिए room 302 में आओ ये सिर्फ तुम कर दो और तुमारे room में जो भी सब bodies पड़ी हुई है ये सब हम देख लेंगे तुम पर कोई भी शक नहीं करेगा Holly को जैसे कहा गया था ये सब वो करती है और फिर room में आती है इस room में आकर उसे Everett की wife मिलती है जो बंदी हुई है Holly कहती है कि मैं हट नहीं करने वाली Everett की wife कहती है कि Everett कहा है Holly कहती है कि अब मैं पुलिस को कॉल करती हूँ इसी room में Holly देखती है कि बहुत सारे monitors है जो भी Holly के room में चल रहा था ये सब यहाँ से देखा जा सकता है रसल की वज़े से Holly को एक memory card मिला है ये वो plug कर कर देखती है इसमें एक वीडियो है जिसमें देख सकती है कि रसल ने सब camera's विगरा fit किये थे और भी आगे देखती है तो रसल के साथ Everett की wife भी थी जिसको अभी-अभी Holly ने free किया है आज जो भी Holly और Everett के साथ हुआ है ये सब रसल और Everett की wife ने मिलकर plan किया था Everett की wife फिर Holly के पास आती है वो गहती है कि तुमने सब कुछ बर्बाद कर दिया है पहले जो दो लड़किया थी उन्हें Everett ने मार दिया था तुम्हें नहीं मारने वाला था इसलिए मुझे इस सब करना पड़ा मैं और तुम्हारा husband दोनों तुम्हें पनीश करना चाहते थे उसे convince करना ज्यादा difficult नहीं था इसके बाद Holly के पास जो card है ये Everett की wife चीन लेती है इसे तोड़कर toilet में डाल देती है Everett की wife और Holly ये दोनों एक दूसरे से जगड़ती है इसी जगड़े में गुसे में Holly Everett की wife को मार डाल दिया इनकी कमरे से बहुत ही noise आ रहे थी तो hotel staff इनके room तक बहुत चुका है Holly को Everett की wife का murder करते हुए देख लेता है Holly को blackmail किया जा रहा था ये Russell और Everett की wife कर रहे थे इस blackmail का एगी proof था और वो था Everett का phone Holly को Everett की wife ने कहा कि अगर उसे बसना है तो Everett के phone को वो microwave कर दे फोन एक सबूत था और दूसरा था Russell का Holly को दिया हुआ एक card एक card Everett की wife ने Holly से छीन लिया और उसे तोड़ दिया अब Holly के पास कुछ भी real evidence नहीं है कुछ भी proof नहीं कर सकती देखने से तो यही लगेगा कि उसने Everett उसकी wife और Russell को मार डाला Holly अब पुरी तरीके से frame हो चुकी है Holly और Everett की वज़े से उन दोनों की families बरबात हो गए Everett के बारे में उसकी wife को पता चला था वो Everett और Holly से इन दोनों से बदला लेना चाहती थी उसने फिर Russell को contact किया Holly और Everett को torture करने वाले थे स्टार्टी में इनका plan बहुत ही अच्छे से चला मुवे की बीच में हमने देखा कि Russell को ही torture किया गया और उसकी death हो गए Lydia Holly और Everett को मार देना चाहती थी शायद रसल को अच्छा नहीं लगा और इन दोनों में fight हुई Lydia ने रसल को भी drug करकर उसे मार डाला आपको लग सकता है कि Holly और Everett को तो एक आदमी की आवाज में call आ रही थी Everett की wife के पास पुरा setup था वाज simulation करकर उनसे बात कर रही थी उसने जैसा plan किया था Holly और Everett इन दोनों में से एक दूसरे को मार डालेगा वैसे ही हुआ लास में Everett की wife ने सब को सबूत मिटा दिया है Everett की wife मर गए पर वो हमेशा से बदला लेना चाहती थी तो लेकर गई है अब Holly पूरी जिंदगी जेल में ही बिताएगी इसी तरह से हमारी ये movie एंड हो जाती है एक गलत चीज का अंद भी बहुत ही बुरा होता है वीडियो एंड करने से पहले Guys sales तो लाइफ है इन sales पर free cashback earn करो cash करो से cash करो आपको shopping करने के literally free बेसे दे रहा है cash करो अब अभी description की link से download करो और बहुत सारे बेसे बचाओ और कमाओ भी description की link से 25 रुपेज extra cashback मिलेगा it's a great chance don't forget to participate in the giveaway अगर आप कोई वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज इस वीडियो को like कर दीजेगा मैं बहुत सारी movies लेकर आद रहता हूँ तो प्लीज इस चैनल को subscribe कर दीजे और bell notification icon दबाने भी मत भूलिया है हम फिर से मिलेंगे और एक नहीं movie के साथ तब तक लिए thank you और आप अपने आपका खैल रखे